Hi friends, Rajesh from Technobuzznet. जैसे कि कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ये बताया था कि किन किन फ़ोन्स को जो है MIUI 12 का Android 11 का जो है अपडेट देखने को मिलेगा, जिसके अंदर जो है काफ़ी सारे जो नए Devices थे जैसे Redmi Note 8 series, Redmi Note 7 series, इनको जो है Android 11 का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। तो उस वीडियो को एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। बट आज के इस वीडियो में हम Devices की बात नहीं करेंगे, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किन Devices को सबसे पहले जो है Android 11 MIUI 12 का अपडेट देखने को मिल सकता है और कैसे जो है आप उसके beta Testers भी बन सकते हैं। तो ये वीडियो उसी के ऊपर है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली जो है Xiaomi के जो मॉडरेटर्स हैं उन्होंने जो है एक जो मी ग्लोबल कम्युनिटी है उसके ऊपर एक थ्रेड ओपन किया है जिसमें जो है उन्होंने मेंशन कर दिया है कि Android 11 के जो रिक्रूटमेंट है Pilot Testers की, जिनको सबसे पहले जो है Android 11 MIUI 12 का अपडेट देखने को मिलेगा, उसके लिए फॉर्म जो है आ चुका है। तो उसके थ्रू जो पता चलता है जो तीन Devices जो सबसे पहले जो लिस्ट में आपको देखने को मिलते हैं वो है Mi 10 Global, Mi 10 Pro Global और थर्ड नंबर मिलता है आपको Poco phone F2 Pro Global। तो इन तीनों फ़ोन्स के लिए जो है एक तरीके से माना जा सकता है कि जल्द ही जो है आपको MIUI 12 Android 11 का अपडेट सबसे पहले इन तीन Devices को देखने को मिलेगा, क्योंकि जो इनके जो मॉडरेटर्स हैं उन्होंने वहाँ चीज़ को मेंशन कर दिया है कि फाइनली जो है उसके जो Pilot Testers हैं उनके लिए जो है रिक्रूटमेंट जो है स्टार्ट हो चुका है, जो कि ग्लोबल स्टेबल beta रोम होगा। मैं फिर से बता रहा हूँ, ये ग्लोबल स्टेबल beta रोम होगा, जिसको जो है अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो इन तीन Devices के जो यूजर्स हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं और अगर वो सिलेक्ट हो जाते हैं तो सबसे पहले जो है इनको जो है global stable beta Android 11 MIUI 12 का अपडेट देखने को मिलेगा। तो एक तरीके से फाइनली ये चीज़ तो कंफर्म हो गई है कि जो तीन Devices जो सबसे पहले जो Xiaomi की लिस्ट में आते हैं वो है Mi 10, Mi 10 Pro और Poco phone F2 Pro। अगर आप इन तीनों फ़ोन में से किसी के भी यूज़र हैं तो देन आप जो है इनका फॉर्म जो है वहाँ पे जाके फिलअप कर सकते हैं। वहाँ पे आपको जो है फॉर्म के लिंक दिया हुआ है जिस पे आप क्लिक करेंगे और सारी डिटेल्स को भरेंगे। आपको ये सारी चीज़ें मेंशन करनी पड़ेगी कि आप कौन सा वर्जन यूज़ कर रहे हैं, कौन सा फ़ोन है आपके पास, आपको अपने मी अकाउंट की डिटेल्स देनी पड़ेगी जिसके थ्रू जो है वो आपकी रिक्रूटमेंट करेंगे और आपको सिलेक्ट करेंगे। अगर इन केस आप लकी हुए और सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपको जल्द ही जो है MIUI 12 Android 11 का अपडेट जो है इन तीन Devices में से आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है कि फाइनली जो है Xiaomi ने जो है Android 11 की जो है टेस्टिंग जो है करना स्टार्ट शुरू कर दी है और जल्दी जो है उनके Pilot Testers की जो रिक्रूटमेंट जो स्टार्ट हो चुकी है, जिसकी जो उन्होंने डेडलाइन मेंशन की है सितंबर नाइन्थ। आपको सितंबर नाइन्थ से पहले पहले जो है इस फॉर्म को फिलअप कर देना है और उसके बाद जो है आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा आपकी मी कम्युनिटी अकाउंट के ऊपर ही कि आप सिलेक्ट हुए हैं कि नहीं हुए हैं। अगर आप इन तीनों फ़ोन में से किसी के भी यूज़र हैं तो आप जाके इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास इनमें से एक से भी ज़्यादा फ़ोन है तो आप उन दोनों फ़ोन्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप लकी हुए तो आपको ये अपडेट जल्द ही देखने को मिल सकता है। तो बस ये छोटी सी न्यूज़ थी जिसमें मैं शेयर करना चाहता था किन तीन डिवाइस को जो है MIUI 12 का Android 11 का अपडेट देखने को मिल सकता है। हाँ, काफ़ी लोग थोड़े से नाराज़ भी होंगे कि इस Redmi Note 8 सीरीज़ को इसके अंदर क्यों नहीं इंक्लूड किया गया है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, मोस्टली जो है नोट सीरीज़ के अंदर वो सिर्फ एक मेजर अपडेट देते हैं जो कि वो Redmi Note 8 सीरीज़ को दे चुके हैं। उसके बाद जो है आपको Android 11 का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें जो है समझ में आ गई होंगी। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है जिसको जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप इंडिया में इस लिंक को ओपन करेंगे तो आपको कोई VPN यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि इंडिया में इस टाइम पे मी कम्युनिटी जो है ब्लॉक कर रखी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा और like, comment, share and subscribe करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.